उदयपुर राजस्थान का एक नगर एवं पर्यटन स्थल है जो अपने इतिहास, संस्कृति और अपने आकर्षक स्थलों के लिए प्रसिद्ध है। इसे पंद्रह सौ उनसठ में महाराणा उदय सिंह ने स्थापित किया था। अपने झीलों के कारण यह शहर झीलों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान का यह खूबसूरत शहर देश विदेश से आने वाले पर्यटकों के लिए एक सपना सा लगता है। यह शहर ऐतिहासिक और सांस्कृतिक दृष्टि से काफी अनुपम है। आज के इस वीडियो में हम आपको उदयपुर के बीस प्रमुख पर्यटन स्थलों में से अगले दस स्थलों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें। haldighati उदयपुर। दोस्तों, उदयपुर में स्थित haldighati एक ऐतिहासिक स्थल है जो कि महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुए युद्ध के लिए प्रसिद्ध है। यह जगह राजस्थान में एकलिंगजी से अठारह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ की मिट्टी हल्दी जैसी पीली होने के कारण यहाँ का नाम haldighati रखा गया। यह ऐतिहासिक स्थल उदयपुर से चालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। भारतीय लोक कला संग्रहालय उदयपुर। दोस्तों, यदि आप कलाकृतियों में रुचि रखते हैं और यह जानने के लिए उत्सुक हैं कि इन वस्तुओं को कैसे बनाया जाता है, फिर तो भारतीय लोक कला संग्रहालय निश्चित रूप से आपके लिए अच्छी जगह है। उदयपुर में चेतक सर्कल के उत्तर में स्थित संग्रहालय में चित्रों, लोक संगीत, वाद्य यंत्रों, लोक पोशाक और आभूषण, गुड़िया, मुखौटे, कठपुतलियां और देव देवियों की मूर्तियों का अच्छा संग्रह है इस संग्रहालय में। कठपुतली शो यहाँ का एक प्रमुख आकर्षण है जो कि पर्यटकों के लिए दिन भर किया जाता है। संग्रहालय कठपुतली बनाने और थिएटर सहित कई अल्पकालिक पाठ्यक्रम भी प्रदान करता है। बागोर की हवेली उदयपुर। दोस्तों, बागोर की हवेली एक आलीशान हवेली है जो भारतीय राज्य राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। इसका निर्माण मेवाड़ के मंत्री अमरचंद बड़वा ने अठारहवीं शताब्दी में करवाया था। इस हवेली में लगभग सौ या फिर उससे भी अधिक कमरे हैं जिसमें आधुनिक और पुरानी कला वस्तुएं रखी गई हैं। इसके अलावा इस हवेली में मेवाड़ महाराणाओं और महारानियों की पेंटिंग भी लगाई गई है जो देखने में बहुत सुंदर लगती है। हवेली में शाम के वक्त सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाता है।
taj lake palace udaipur. दोस्तों taj lake palace, जिसे जल निवास के नाम से भी जाना जाता है, तिरासी कमरों तथा स्वीट का एक होटल है जिसका निर्माण सफेद पत्थर से हुआ है। नैसर्गिक सुंदरता से परिपूर्ण यह होटल चार एकड़ में फैला हुआ है, जो कि पिछोला झील में जल निवास द्वीप पर बना हुआ है। यह होटल अपने अतिथियों के लिए एक स्पीड बोट की भी सुविधा प्रदान करता है, जो कि अतिथियों को शहर से होटल तक पहुंचाती है। अपने विशिष्ट स्थिति के कारण इस होटल को भारत तथा दुनिया के सबसे अधिक रोमांटिक होटल में से एक के रूप में चिन्हित किया गया है। इसका निर्माण महाराजा जगत सिंह द्वितीय ने सत्रह सौ छियालीस में करवाया था। Dudh talai musical garden udaipur. दोस्तों dudh talai musical garden एक रॉक और फाउंटेन गार्डन है जो सूर्यास्त का आनंद लेने के लिए एक शानदार जगह प्रस्तुत होती है। इसके अलावा एक क्षेत्र ट्रामवे यानी केबल कार है जो दूध तलाई के एक बगीचे और करणी माता मंदिर को जोड़ता है। यह जगह लोगों के लिए शाम का कुछ वक्त बिताने के लिए बहुत अच्छा विकल्प है। Crystal gallery udaipur. उदयपुर की crystal gallery में क्रिस्टल कलाकृतियों का शानदार संग्रह है और यह दुनिया में क्रिस्टल का सबसे अच्छा संग्रह है। गैलरी फतेह प्रकाश पैलेस के अंदर स्थित है और अठारह सौ सतहत्तर में महाराणा सज्जन सिंह द्वारा स्थापित की गई थी। उन्होंने अठारह सौ सतहत्तर में बर्मिंघम से क्रिस्टल कलाकृतियों का आदेश दिया था। हालांकि जब तक वे वितरित किए गए, महाराणा का निधन हो गया। एक सौ दस साल बाद उन्नीस सौ चौरानवे में कलाकृतियों को गैलरी के रूप में प्रदर्शित किया गया था, जो तब से जनता के लिए खुला है। crystal gallery सुबह दस से दोपहर एक बजे तक और शाम तीन से रात आठ बजे तक खुली रहती है। shilpgram उदयपुर। दोस्तों उदयपुर में अरावली पर्वत की पहाड़ियों पर स्थित shilpgram एक शिल्पकारों का गांव है जो पारंपरिक स्थापत्य शैली में निर्मित छब्बीस झोपड़ियों से घिरा है और ये झोपड़ियां कई घरों के लिए सजावटी सामान को प्रदर्शित करती हैं। इस गांव में जाकर आप शिल्पकारों की कलाकारी और उनकी प्रतिभा से रूबरू हो सकती हैं।
jaisamand jheel उदयपुर। दोस्तों jaisamand jheel भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलों में से एक है। इसको डेबर झील के नाम से भी जाना जाता है। कहते हैं कि इस झील को एशिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झील होने का गौरव प्राप्त है। यह लगभग सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है और अपने प्राकृतिक परिवेश और बांध की स्थापत्य कला की सुंदरता से यह झील वर्षों से पर्यटकों के आकर्षण का महत्वपूर्ण स्थल बनी हुई है। मंदिर इस बात का प्रमाण है कि मेवाड़ के लोग दैवीय शक्ति के प्रति अत्यधिक प्रतिबद्ध थे। jaisamand jheel स्वच्छ, सुंदर और प्रकृति प्रेमी का असली स्वर्ग है। शहर की उथल पुथल से दूर शांति के इस स्थान पर पर्यटकों को जरूर जाना चाहिए। जगदीश मंदिर उदयपुर। दोस्तों भगवान विष्णु को समर्पित यह जगदीश मंदिर एक भव्य और राजसी संरचना है जो कि राजस्थान के लुभावने शहर उदयपुर के city palace परिसर में स्थित है। जगदीश मंदिर पूरे उदयपुर शहर में सबसे महत्वपूर्ण मंदिर होने के लिए प्रतिष्ठित है। इस भव्य मंदिर के प्रवेश द्वार को city palace के सबसे बड़े पुल से देखा जा सकता है। जगदीश मंदिर की वास्तुकला को इंडो आर्यन शैली में बनाया गया है और इसका निर्माण सोलह सौ इक्यावन में महाराणा जगत सिंह द्वारा करवाया गया था। मुख्य मंदिर में भगवान विष्णु की चार सहस्त्र प्रतिमा है जिसे काले पत्थर के एक टुकड़े से तराशा गया है। भगवान जगदीश के मुख्य तीर्थ स्थल चार छोटे मंदिरों से घिरा हुआ है। ये मंदिर क्रमशः भगवान गणेश, सूर्य देवता, देवी शक्ति और भगवान शिव को समर्पित है। gulab bagh और चिड़ियाघर उदयपुर। दोस्तों gulab bagh चिड़ियाघर उदयपुर का सबसे बड़ा बाग है जिसे gulab bagh कहा जाता है। बगीचे के भीतर ही मिनी चिड़ियाघर गुलाब के बगीचों से थोड़ी दूर पर स्थित है। इस चिड़ियाघर में बहुत कम संख्या में जानवरों की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें चौड़ी आंख वाले उल्लू भी शामिल है और आसपास के क्षेत्रों में घूमने के लिए पर्याप्त जगह है, जैसे टॉय ट्रेन जो बच्चों और वयस्कों के लिए खुली है। एक विशाल कृत्रिम जल निकाय है जिसे कमल तलाई कहा जाता है, जो कि बगीचे की शोभा को और भी अधिक बढ़ाता है। दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट chotu nai dot com पर भी विजिट कर सकते हैं।